हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Vishal है and welcome to my channel crypto with Vishal. तो मैं आज के वीडियो में यार बात करने वाले हैं कि अगर आपको एक अच्छा Portfolio बनाना हो, पहले तो ये ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे अच्छे का मतलब वो वाला नहीं है कि इधर से आलू डाले उधर से सोना निकला, वो वाला Portfolio नहीं बता रहा हूँ मैं आपको। जो आप बोलो कि यार हमें तो ये चाहिए कि आज हज़ार रुपये लगाएँ और एक हफ्ते बाद एक लाख रुपए हो जाए, ये वो Portfolio नहीं बता रहा हूँ आपको मैं। मैं आपको एक एक्चुअल अच्छा लॉन्ग टर्म पे Portfolio जो कि टिकाऊ होगा। क्या होता है कि बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि यार हम लोग Crypto में आएंगे, हम लोग रुपए कमाएंगे और फिर हम गाड़ी खरीदेंगे, फिर हम घर खरीदेंगे, क्योंकि लोग ऐसे बोलते हैं। पर आप ये भूल जाते हैं कि जब लॉस होता है ना Crypto में तो इतना खतरनाक होता है कि वो आप एज्यूम नहीं कर सकते। जिनको हुआ है उन्हें पता है। जिन लोगों ने आईसीपी को पचास हज़ार में खरीदा था और आज आईसीपी छियालीस हज़ार पे चल, चार हज़ार छः सौ पे चल रहा है, उन्हें पता है कि वो पेन क्या होता है। तो यार एक बहुत ही सेफ Portfolio के बारे में हम लोग बात करेंगे। लॉन्ग रन पे डेफिनेटली आपको फायदा देगा, पर अगर ये सोचोगे कि आज Portfolio में इन्वेस्ट करेंगे, एक हफ्ते बाद जाके, एक महीने बाद जाके बहुत फायदा होगा, तो बहुत ज़्यादा चांस इस बात पे नहीं है। कॉइन के बारे में मैं आपको नहीं बताऊंगा यहाँ पे, कॉइन एक अलग गेम है, वो आपको खुद रिसर्च करनी है। मैं आपको कैसे डिस्ट्रीब्यूट करना है उसके बारे में यहाँ पे बताऊंगा। तो गाइज वीडियो स्टार्ट करने से पहले टेलीग्राम के ऊपर अगर अभी तक आप लोगों ने मुझे ज्वाइन नहीं किया है तो ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। जो भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आती है और हमारे गिव अवे चलते रहते हैं वो सब हम लोग टेलीग्राम के ऊपर शेयर करते हैं। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। सर्च करके ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि नाम है crypto with Vishal underscore official. बहुत सारे फेक चैनल बने हुए हैं, उन पर मत ज्वाइन होइएगा। स्पेलिंग ध्यान से देखिएगा क्या है। चलिए जी, तो नोटपैड प्लस प्लस एडिटर है, मैंने यहाँ पे खोल लिया, मैंने ऑलरेडी एक्चुअली डिस्ट्रीब्यूट कर लिया हुआ है, तो आप लोगों को वन बाई वन चलते हैं। तो हम लोग फिलहाल ये देखने वाले हैं कि हमारे पास हंड्रेड परसेंट अमाउंट है। इसको बाद में मैं डिवाइड करके लेट से हंड्रेड रुपीज भी कर देता हूँ, आपको क्लियर कट यहाँ से पता चल जाएगा। तो सबसे पहला जो हमारा कॉइन है यहाँ पे वो है पापा और पापा सब कॉइन का, यानी कि बीटीसी, बिटकॉइन। तो मेरे अकॉर्डिंग आपको बिटकॉइन के अंदर अपना 25% जो अमाउंट है वो इन्वेस्ट करके रखना चाहिए हर हालत में। लॉन्ग रन पे बिटकॉइन आपको इतना फायदा देगा जितना एक्चुअल में आप सोच नहीं सकते। पर मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि ऐसा होगा कि एक दिन में हो जाएगा, दो दिन में हो जाएगा लॉन्ग रन पे, और आपको नुकसान नहीं होगा। यहाँ पे एक चीज और हमें ध्यान रखनी होती है इन्वेस्टमेंट पे, और वो है कि नुकसान नहीं होना चाहिए। अगला कॉइन ईटीएच, इथीरियम। इथीरियम की जब मैं बात करूंगा तो मेरे अकॉर्डिंग आपके Portfolio का आज की डेट में अगर ये वीडियो हम लोग थोड़ा पहले बना रहे होते तो डेफिनेटली मैं इसको कुछ इस तरीके से लिखता है यहाँ पे, पर आज की डेट में अगर मैं बोलूँ तो 20% हमें इथीरियम के ऊपर भी डालना पड़ेगा, क्योंकि इथीरियम आपको लॉन्ग रन पे बहुत ज़्यादा प्रॉफिट देने वाला है। एक चीज़ और, बहुत सारे लोग आएंगे वो बोलेंगे यार बिटकॉइन तो इतना महंगा है, हम कैसे लेंगे। देखो मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि एक बिटकॉइन ले लो, मैं आपका जो भी portfolio है सौ रुपये लगाना चाहते हो, हज़ार रुपये लगाना चाहते हो, एक लाख रुपये लगाना चाहते हो, मैं उसका आपको डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो यहाँ पे बता रहा हूँ। इसके बाद अगली जो चीज़ आएगी हमारे पास वो आएगी हमारे पास बिग ऑल्ट कॉइन, बड़े ऑल्ट कॉइन। बड़े ऑल्ट कॉइन कौन से होते हैं? मैटिक, एग्जाम्पल दे रहा हूं अगेन, ये नहीं बोल रहा हूं कि इन कॉइन में लगाओ। मैटिक है, एडा है हमारे पास, वी चेन है, डॉट है, बड़े ऑल्ट कॉइन है। इन बड़े ऑल्ट कॉइन के ऊपर आप अपना 25% जो है वो लगा सकते हो। अब यहां पे भी डिस्ट्रीब्यूट इस हिसाब से करो कि एटलीस्ट 4 से 5 ऑल्ट कॉइन पकड़ के रखो। एक ऑल्ट कॉइन में 25% लगाओगे अटकोगे, एक में नहीं लगाना है, एटलीस्ट 4 से 5 के अंदर जो भी ये 25% का अमाउंट है वो आपको डिस्ट्रीब्यूट करना है। इसके बाद आप लोगों के फेवरेट मीम कॉइन, चलिए मीम को बाद में इंट्रोड्यूस करते हैं। इसके बाद हम लोग चलते हैं स्मॉल ऑल्ट कॉइन पे। अब स्मॉल ऑल्ट कॉइन का मतलब बेसिकली यहाँ पे क्या है, स्मॉल को मैंने रखा था 10 कर देते हैं इसे। तो स्मॉल ऑल्ट कॉइन का मतलब मेरा ये है कि जिनकी मार्केट कैप जो है वो कम है उनकी बात कर रहा हूं, जैसे कि लूना है, थीटा है, छोटे ऑल्ट कॉइन है ये। एक बार आप देख सकते हैं कि किसका कितना मार्केट कैप है, उसके बेस पे आप यहाँ पे डिसाइड कर सकते हैं। तो देखिए क्या हुआ, ये हुआ 25%, ये हुआ 25%, 50%, ये हो गया 70%, ये हो गया 80%। इसके बाद आप लोगों का favourite meme coin. Meme coin में मेरे अकॉर्डिंग अपने portfolio का 5% से ज्यादा अमाउंट लगाना गलत है, बेवकूफी है। मीम कॉइन शॉर्ट टर्म पे आपको हो सकता है फायदा दे दें और हो सकता है बहुत फायदा दे दें, पर सेम टाइम पे लोगों को नुकसान भी होता है। बहुत सारे लोग आपको मिलेंगे जो बोलते हैं डॉज कॉइन बहुत अच्छा है, शिबा इनु अच्छा है। मैं खुद बोलता हूँ बहुत अच्छा है क्योंकि मैंने इनमें प्रॉफिट लिया है। मैंने डॉज को बहुत अर्ली डेज में बाय किया था, एक रुपए से भी कम का था, और मैंने उसको निकाल दिया जब वो 48-50 के अराउंड पहुंचा। तो मेरे अकॉर्डिंग तो डॉज बहुत अच्छा है, कुछ खराबी है ही नहीं। पर आप सोचिए उनका क्या जिन्होंने पचपन रुपए, जिन्होंने पचास रुपए में डॉज कॉइन को लिया था, आज उसका रेट उन्नीस रुपए बीस रुपए आ गया। इसलिए बोल रहा हूं मैं आपको, मीम कॉइन लेने में कोई खराबी नहीं है, पर आपको टाइम देखना पड़ेगा कि सही टाइम पे entry. Shiba Inu all time high में लिया था तो अब आप रो रहे होंगे, पर आपने इनिशियल डेज में लिया होगा तो बिल्कुल ठीक है। तो मीम कॉइन लें, पर अपने portfolio का 5%, 2 से 3 कॉइन जो है आप यहाँ पे लगा सकते हैं, उससे ज्यादा जो है कॉइन लगाने में बचे। तो देखिए एक बार हम काउंट कर लेते हैं, 25% हो गया, ये हमारा 20 हो गया, ये हमारा 25 हो गया, यानी कि ये हो गया हमारा 70%, ये हो गया 80% और ये हो गया 5, यानी कि 85%। अब अगली चीज, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत क्रिटिकल है, लोगों को बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती है ये जो 15% है इसमें, वो आपको बताता हूं।
पंद्रह परसेंट आपको रखना है स्टेबल कॉइन में, जैसे कि यूएसडीटी में या फिर कैश में। पर कैश मत रखिए, जिस भी प्लेटफॉर्म पे ट्रेडिंग करते हैं वहां पे ऑलरेडी ऐड करके रखिए। वो मैं आपको बताता हूं क्यों। जब मार्केट डिप में आता है दो प्रॉब्लम होती है, कई लोगों के पास रुपए ही नहीं होते, जब रुपए ही नहीं है तो बाई कैसे करें, और कई लोगों के साथ ये प्रॉब्लम आती है कि उनके पास रुपए हैं पर अपने प्लेटफॉर्म पे ऐड करने के ऐड हो नहीं पा रहा है, क्योंकि जब मार्केट डाउन होता है आप लोगों को पता है बहुत सारी आफतें होती हैं, और वो टाइम भी अगर आप कोई कॉइन बाय भी करना चाहें तो वो कई बार बाय नहीं हो पाता। तो कोशिश करिए यूएसडीटी को अपने अकाउंट में डाल के रखिए, या जो भी कॉइन है आपको जिस भी प्लेटफॉर्म पे किसी और चीज़ से भी अगर आप ट्रेड करते हो तो वो चीज़ डाल के रखिए, जिससे बाय करते टाइम पे आपको कोई भी प्रॉब्लम जो है नहीं आएगी। तो ये है गाइज मेरे अकॉर्डिंग जो आपका डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए। बीटीसी में 25%, ईथर में 10%, बिग ऑल्ट में 25%, स्मॉल ऑल्ट में 10% का, मीम कॉइन में 5% का और स्टेबल में 15% का, जो हमारे पास बचा रहेगा उस टाइम के लिए जब हमें ज़रूरत पड़ेगी, जब मार्केट डिप में जाएगा या जब भी कोई आपका फेवरेट कॉइन है वो आप बाय करना चाहते हैं और आपके पास रुपए नहीं है, तो वो टाइम पे ये जो स्टेबल कॉइन है खरीदे हुए आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। ये मैं सारी चीज़ें आपको अपने पास्ट एक्सपीरियंस के बेस पे बता रहा हूँ। तो ये था फ्रेंड्स हमारा आज का वीडियो इस डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में कि कैसे आप एक अच्छा portfolio जो है बिल्ड कर सकते हैं लॉन्ग रन के लिए। अगर जो भी आपका फीडबैक है, आपको अच्छा लगा, आपको ख़राब लगा, या कोई आपका सजेशन है, जो भी होगा आप प्लीज़ मुझे वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। कमेंट्स के ज़्यादातर मैं रिप्लाई कर नहीं पाता हूँ, पर पढ़ता सब कमेंट्स हूँ, तो हो सके तो वहाँ पे ज़रूर हमें अपना जो भी इस पर शेयर होगा, आपका जो भी व्यू होगा वो ज़रूर एक बार बताइएगा। तो वीडियो फ्रेंड्स अगर आपको पसंद आया तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं और आगे भी मेरे वीडियोस देखना चाहते हैं तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर आपके साथ में कोई आपके फ्रेंड्स हैं, फैमिली में है, कोई भी जानना चाहता है Crypto के बारे में, तो ज़रूर उसके साथ हमारा चैनल शेयर करिएगा। टेलीग्राम का मैंने आपको पहले ही बता दिया, जहाँ पे सारी लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले मिलेंगी। Thank you friends.